तो दोस्तों किसी भी DVD me pendrive को चलाने के लिए दो गलती करते हैं बहुत से लोग। पहला गलती ये कि उनको चलाने नहीं आता, और दूसरा गलती ये कि जो भी हम इसमें वीडियो डाल के रखते हैं वो हमारा उस फॉर्मेट में नहीं रहता है, मतलब जो फॉर्मेट में हमारा ये DVD में सपोर्ट करता है, हमारा टीवी में जो चलता है वो वाला फॉर्मेट में इसमें वीडियो नहीं होता है। जो हमारा टीवी में चलने वाला जो फॉर्मेट होता है वीडियो का वो अलग होता है। अगर मान लीजिए नॉर्मल वीडियो कोई भी इसमें डालते हैं तो वो वीडियो आपको शो ही नहीं करेगा टीवी में, और शो भी कर देगा तो जो है वहाँ पे चलेगा नहीं, लिखेगा कि not supported, ठीक है। तो दूसरा गलती ये चीज़ होता है। तो पहला चीज़ चलाने नहीं आता है तो कैसे चलाया जाता है ये पहले जान लीजिए, ठीक है। पहला गलती ये लोग करते हैं कि इसमें जो सीडी लगता है वो इसमें डाल के और जो है फिर इसको चलाने की कोशिश करते हैं। तो अगर ऐसा आप करते हैं तो आपका ये जो pendrive है सपोर्ट नहीं करेगा। इसको सपोर्ट कराने के लिए इसमें जो है चक्का होता है उसको आपको बाहर निकाल लेना होता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे लाइन दिया, देखिए यहाँ पे मैंने इसे लाइन दिया और अभी जो है इसमें चाका चल रहा है, इसमें जो अंदर है अंदर कैसेट है। तो अगर हमारा डीवीडी का जो इसमें चाका लगा हुआ है तो अगर यहाँ पे वो रन करता रहेगा तो क्या होगा कि वहीं जो होगा प्ले हो जाएगा, उसका जो वीडियो होगा वहीं प्ले हो जाएगा। यहाँ पे ये वाला जो pendrive है सपोर्ट नहीं करेगा। तो सपोर्ट कराने के लिए आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। यहाँ से लाइन कट गया, मैं लाइन देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने लाइन दिया और यहाँ पे क्या करना है, इसे ओपन कर लेना है, मतलब इसमें जो चाका है इसको बाहर निकाल लेना है। तो यहाँ पे जो है निकल चुका है, इसको हम क्या करेंगे, निकाल के और इधर साइड में रख देंगे और फिर जो है इसको हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर हो गया। अब ये क्या है, इसके अंदर चाका नहीं है। तो जब यहाँ पे चाका नहीं है, अंदर जो हमारा ये डिस्क है ये अंदर नहीं है, अब क्या होगा, यहाँ पे नो डिस्क लिखा हुआ आएगा। चलिए मैं आपको टीवी पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे टीवी पे देख रहे होंगे, यहाँ पे नो डिस्क आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए वहाँ पे, देखिए वहाँ पे नो डिस्क दिखाई दे रहा है। तो अब यहाँ पे हम ये जो pendrive है इसको अगर हम यहाँ पे लगाएं तो हमारा जो है सपोर्ट कर जाएगा। चलिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। देखिए मैंने लगाया और वहाँ पर देखिए प्लीज़ वेट यहाँ पे लिखा दिखाई दे रहा है, यहाँ पे वेटिंग लिख रहा है, किसी किसी में प्लीज़ वेट भी दिखता है। तो यहाँ पर देखिए ये जो है मेरा pendrive सपोर्टेड हो गया है और यहाँ पे आपको सभी फाइल जो है दिखाई दे रहा होगा। तो दूसरा गलती ये होता है कि जो हमारा फॉर्मेट में होना चाहिए वीडियो, वो फॉर्मेट में वीडियो नहीं हो पाता है और नहीं होता है, इसी के कारण आपका जो है ना ही यहाँ पे शो करेगा। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो देखिए मैं आपको लेके चलता हूँ मूवी में, यहाँ पे मैंने डाउनलोड करके रखा है, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको केवल एक वीडियो यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे सात आठ वीडियो यहाँ पर है। तो यहाँ पे बहुत सारा वीडियो शो नहीं कर रहा है और एक ही वीडियो यहाँ पर जो है शो कर रहा है। तो ये जो हमारा वीडियो शो कर रहा है वो हम चलाए तो चल जाएगा, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपका वीडियो वहाँ पे शो कर जाता है लेकिन चलाइएगा तो नहीं चलता है। तो वो भी आपका जो है फॉर्मेट में नहीं होता है, जिस फॉर्मेट में हमारा वीडियो होता है चलने के लिए वो आपका फॉर्मेट पे नहीं होता है। तो आपका क्या करता है, not supported लिख देता है। लेकिन ये वीडियो हम चलाएँ तो ये चल जाएगा। तो अब ये हमारा ये वीडियो चला के मैं आपको दिखा देता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा फॉर्मेट में आपको वीडियो यहाँ पे रखना होता है, वो भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले इसे जो है हम प्ले करके दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने प्ले किया और देखिए, देखिए
अगर आप भी चाहते हैं कि आरसीएम म्यूजिक के वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे तो लाल बटन को दबा के।
आवाज़ को मैं यहाँ पे कम कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने आवाज़ को कम कर लिया है, साउंड यहाँ पे कम मैंने कर लिया है और ये जो वीडियो है आपको चलता हुआ नज़र आ रहा होगा। देखिए ये जो वीडियो है चल रहा है, ज़्यादा देर अब मैं दिखाऊंगा नहीं क्योंकि जो है कॉपीराइट भी आ जाता है। तो देखिए इस तरीक़ा से जो है DVD में किसी भी वीडियो को चलाया जाता है, जो हमारा pendrive है उसको लगा के, और जो है सपोर्टेड इस तरीक़ा से कराया जाता है। अगर आपका चाका लगा के रखेंगे तो हमारा चाका रीड करेगा और जो है हमारा ये वाला pendrive सपोर्ट नहीं करेगा। तो सपोर्ट कराने के लिए कुछ आपका चाका नहीं डालना है और जो है आपका जो वीडियो चल रहा है उसका फॉर्मेट आपको जो है वही वाला फॉर्मेट रखना है जो हमारा इसमें सपोर्ट करे। तो अब हमारा कौन सा फॉर्मेट है और कैसे उस फॉर्मेट में हम जो है किसी भी वीडियो को आ, कर सकते हैं, किसी भी वीडियो को जो है उस फॉर्मेट में बना सकते हैं, तो ये चीज़ मैं आपको अब जो है मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए लेके चलता हूँ फ़ोन के स्क्रीन पे और मैं आपको वहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। वो जो आपका एप्लीकेशन है आप जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके वो प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा और उस एप्लीकेशन में आप किसी भी वीडियो को जो है उस फॉर्मेट में कर सकते हैं जो फॉर्मेट आपका जो है DVD ये सपोर्ट करता है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं फ़ोन के स्क्रीन पे।
तो देखिए जैसे मैंने ये फ़ोन के स्क्रीन पे आ गया हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो देखिएगा यहाँ पे शायद आपको क्लियरिटी अच्छा से नहीं दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पर ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है। आप जाइएगा प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में जाके लिखिएगा ऑडियो वीडियो और इसका नाम क्या है, ऑडियो वीडियो शायद फैक्ट्री इसका नाम है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे हम इसे हटाते हैं। देखिए यहाँ पर audio video factory, audio video factory के नाम से आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर पे। और जो है आपको लोगो देख लेना है, जैसे मैंने आपको दिखाया है, ये वाला लोगो है, देखिए इस तरीक़ा से दिखेगा। तो आपको ये वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और डाउनलोड करके यहाँ पे खोलिएगा तो कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस आता है। यहाँ पे दिख रहा होगा ऐड, तो आपको ऐड में जाना है। यहाँ पर आ गए, उसके बाद में ये जो है यहाँ से हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर मान लीजिए कोई वीडियो है तो यहाँ पे कोई वीडियो को हम सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे मान लीजिए कोई हम वीडियो सेलेक्ट कर ले रहे हैं, जैसे मान लीजिए यही वाला वीडियो सेलेक्ट कर ले रहे हैं, तो यहाँ पे ये वाला वीडियो को हमें जो है कन्वर्ट करना है जिस फॉर्मेट में हमारा चलेगा उस फॉर्मेट में। थोड़ा सा यहाँ पे ब्लर आ रहा है, देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस आएगा जब आपका वीडियो सेलेक्ट कीजिएगा उसके बाद, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको कन्वर्ट जो ये दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस आएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, एंड्रॉयड ये दिखा रहा है एंड्रॉयड एच टू सिक्सटी फोर चार सौ अस्सी पी, तो आप में कुछ अलग हो सकता है, मतलब ये फर्स्ट वाला जो आपका ऑप्शन है इसी पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है एक पाल का ऑप्शन मिलता है, डीवीडी पाल, देखिए ये वाला डीवीडी पाल फॉर्मेट दिखाई दे रहा होगा, DVD in P A L format. तो इसी वाला फॉर्मेट में आपको जो है कन्वर्ट करना है। यहाँ पे हम इसको क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो है नो थैंक्स कर देंगे और यहाँ पे अब आ जाएगा, देखिए यहाँ पे डीवीडी पाल फॉर्मेट, और यहाँ पे जो है हम क्लिक करके ओके कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है अब ये जो है कन्वर्ट हो रहा है, जिस आ, हमारा फॉर्मेट में चाहिए उस फॉर्मेट में ये कन्वर्ट हो जाएगा और ये जो है आपका फ़ोन में सेव हो जाएगा। वहाँ से आप जो है pendrive में डाल सकते हैं और फिर जो है अपने डीवीडी में चला सकते हैं। तो इस तरीक़ा से जो है आप किसी भी DVD me pendrive को यूज कर सकते हैं और आप जो है इसका वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस फिलहाल वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइएगा और वीडियो चल वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा क्योंकि ऐसी हेल्पफुल कंटेंट आपको रोजाना यहाँ पे मिलता रहता है। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।